नमस्कार मित्रों, sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज से हम UGC NET और JRF के प्रश्नों को देखेंगे जो कि उन्नीस सौ चौरानवे से आए हैं और लगातार जो प्रश्न पत्र आए हुए हैं उनको हम देखते जाएँगे एक एक करके। और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि उन <clears throat> उन्नीस सौ चौरानवे से दो हज़ार ग्यारह तक फर्स्ट और सेकंड दो ही पेपर हुआ करते थे, अर्थात इसमें सेकंड पेपर ही संस्कृत का होता था, फर्स्ट पेपर तो सी सेट होता है। और 2012 से और 17 18 तक ही ये हुआ है थर्ड पेपर, तीन पेपर होते थे तो उनमें सेकंड और थर्ड संस्कृत के होते थे। तो हम सबसे पहले चौरानवे से ग्यारह तक सेकंड पेपर ही दे रखे हैं, तो सेकंड पेपर देखते चलेंगे। तो आज हम शुरू करते हैं संस्कृत UGC NET का, ये चौरानवे का पेपर है, उन्नीस सौ चौरानवे जून का। तो इसमें पहला सवाल है, पहला सवाल है वेद शब्द से क्या अभिप्रेत है। तो <clears throat> ये लिखा हुआ है इसमें, पहले इस प्रश्न में पचास और बहुविकल्प प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न के दो अंक हैं। इसमें इस तरीके से आता है, पचास प्रश्न होते हैं और प्रत्येक प्रश्न के दो अंक होते हैं। तो पहला प्रश्न था कि वेद शब्द से क्या अभिप्रेत है, तो वेद शब्द का मतलब है ज्ञान। तो पहले का आंसर हो जाएगा सी। और इसके नीचे स्रोत भी दे रखे हैं, आप इसका जो प्रश्न है वो इस स्रोत में जाकर देख सकते हैं। वैदिक साहित्य एवं संस्कृति, कपिल द्विवेदी जी की पुस्तक है, पेज नंबर एक पर आप इस प्रश्न को देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं, दूसरा प्रश्न देखिए। दूसरा प्रश्न है विष्णु का परम पद अर्थात निवास स्थान है। तो विष्णु जी का निवास स्थान क्या है? तो विष्णु जी का निवास स्थान है द्यू स्थान या द्यूलोक भी बोला गया है। तो ए इसका आंसर हो गया। तो दूसरे का आंसर ए। ये इसका भी स्रोत नीचे दे रखा है, आप इसे देख सकते हैं। वैदिक साहित्य का इतिहास है पारसनाथ द्विवेदी जी का, उस पेज नंबर पंद्रह पर देख सकते हैं। ऐसे सभी के नीचे स्रोत दे रखे हैं जहाँ से ये प्रश्न लिए गए हैं, तो आप देख सकते हैं उन पुस्तकों में। तो आगे चलते हैं, तीसरा प्रश्न देखिए। तीसरा प्रश्न है ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? तो ऋग्वेद में दस मंडल हैं। तो तीसरे का सी आंसर हो गया। इसी प्रकार आगे हम देखते हैं चौथा प्रश्न देखिए। चौथा प्रश्न है ज्ञान कांड चौथा प्रश्न देखिए, ज्ञान कांड किसका विषय है? तो ज्ञान कांड किसका विषय है? उपनिषदों का। तो चौथे का आंसर हो जाएगा सी। और इसको भी आप नीचे स्रोत में देख सकते हैं। अब आगे पांचवा प्रश्न देखिए। पांचवा प्रश्न है, नारद सनत कुमार संवाद आता है, ये किसमें आता है? तो ये आता है आपका छांदोग्य उपनिषद में। तो छांदोग्य उपनिषद दे रखा है सी नंबर पर। तो पांचवें का आंसर हो जाएगा सी। इसी प्रकार आगे चलते हैं, छठवां प्रश्न देखिए। छठा प्रश्न है, पुरुष सूक्त आता है, पुरुष सूक्त किसमें आता है? तो पुरुष सूक्त आपका ऋग्वेद में दे रखा है, वैदिक सूक्त है, वेद में सूक्त दे रखे हैं। तो ऋग्वेद में ये पुरुष सूक्त की व्याख्या दे रखी है। तो छठवें का आंसर हो गया सी, ऋग्वेद। आगे चलते हैं, सातवां प्रश्न देखिए। सातवां प्रश्न है, बृहदारण्यक उपनिषद संबद्ध है, किससे संबद्ध है? तो सातवें का आंसर है शुक्ल यजुर्वेद से, क्योंकि बृहदारण्यक जो उपनिषद है शुक्ल यजुर्वेद का आखिरी खंड है। जो उपनिषद हैं वो वेदों की संहिताओं के आखिरी खंड है, तो ये शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित है। तो सातवें का आंसर हो गया बी। अब आठवां प्रश्न देखिए। आठवां प्रश्न है, आठवां प्रश्न देखिए। आठवां प्रश्न है, वैदिक देवशास्त्र, वैदिक मैथोलॉजी के लेखक कौन हैं? तो वैदिक देवशास्त्र या मैथिक वैदिक मैथोलॉजी के लेखक हैं आपके मैकडोनल। तो मैकडोनल वैदिक देवशास्त्र के लेखक हैं। तो आठवें का आंसर हो गया सी। तो आगे चलते हैं, नवा प्रश्न देखते हैं। नवा प्रश्न है, उत्तर ध्रुव को वेदों का रचना स्थान किसने माना है? तो ये उत्तर ध्रुव को वेदों का रचना स्थान किसने माना है? ये माना है बाल गंगाधर तिलक ने। तो बाल गंगाधर तिलक डी आंसर हो गया। तो नवे का आंसर हो गया डी। अब आगे चलते हैं, दसवां प्रश्न देखिए। दसवां प्रश्न है, सर्वप्रथम वेदों का निर्वचन किसने किया? तो सर्वप्रथम वेदों का निर्वचन यास्क जी ने किया है। तो यास्क जी अर्थात सी आंसर हो गया इसका। तो दसवें प्रश्न का आंसर हो गया सी, यास्क ने। अब आगे चलते हैं, बारहवें प्रश्न देखिए, ग्यारहवें प्रश्न देखिए। ग्यारहवें प्रश्न है, शब्द प्रक्रिया शास्त्र का मूल वेदांग है। शब्द प्रक्रिया शास्त्र का मूल वेदांग है। तो कौन सा मूल वेदांग? मूल वेदांग है व्याकरण, शब्द प्रक्रिया का। तो सी आंसर हो गया ग्यारह का आंसर सी व्याकरण। बारहवें प्रश्न देखिए, बारहवां प्रश्न है, प्राणाग्नि होत्र विद्या किस उपनिषद में है? तो प्राणाग्नि होत्र विद्या आपकी प्रश्नोपनिषद में है। तो बारह का आंसर हो गया सी, प्रश्नोपनिषद। आगे चलते हैं, आगे है तेरहवां प्रश्न देखिए। तेरहवां प्रश्न है, सांख्यम सांख्य मतानुसार यथार्थ स्वभाव में पुरुष कैसा होता है? तो ये कह रहे हैं कि सांख्य मत के अनुसार पुरुष यथार्थ में कैसा स्वभाव में कैसा होता है? तो ये है सदैव निष्क्रिय रहते हैं। तो सी इसका आंसर हो जाएगा तेरह का, सदैव निष्क्रिय यथार्थ रूप में। और आगे चलते हैं, इसका चौदहवां प्रश्न देखिए। चौदहवां प्रश्न है, तेरहवां प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न है, आप इसे देख सकते हैं। इसका स्रोत नीचे दे रखा है, सांख्य कारिका में कारिका नंबर उन्नीस और बीस में इसकी व्याख्या दे रखी है। और ये लेखक हैं राकेश शास्त्री जी, पेज नंबर बासठ पर दे रखी हैं ये कारिकाएँ। अब आगे देखिए, चौदहवें प्रश्न देखिए। चौदहवें प्रश्न है, ये भी सांख्य दर्शन से ही है। सांख्य में स्वीकृत प्रमाणों की संख्या कितनी है? अब ये पूछ रहे हैं प्रमाण कितने हैं, तो सांख्य दर्शन में स्वीकृत प्रमाण है तीन। चौदहवें प्रश्न का आंसर हो गया बी, तीन। आगे चलते हैं, पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, प्रकृति का अस्तित्व जानने का प्रमाण कौन सा है? अर्थात प्रकृति का अस्तित्व जानने का प्रमाण कौन सा है? तो प्रत्यक्ष है, अनुमान है, उपमान है, अर्थापत्ति है। तो अनुमान है। प्रकृति का अस्तित्व जानने का प्रमाण अनुमान है, क्योंकि अनुमान से ही हम जानते हैं। सांख्य कारिका में ये दे रखा है, कारिका नंबर छः पर।
आगे देखिए, सोलहवां प्रश्न है, सांख्य मतानुसार मोक्ष का साक्षात कारण है। अब ये पूछ रहे हैं, सांख्य मत के अनुसार मोक्ष का साक्षात कारण क्या है? तो मोक्ष कैसे प्राप्त होता है अर्थात, तो ये कह रहे हैं, तो प्रकृति पुरुष विशेष विवेक ज्ञान, प्रकृति पुरुष विवेक ज्ञान ये कारण है। तो सांख्य मतानुसार मोक्ष का साक्षात कारण है प्रकृति पुरुष विवेक ज्ञान। तो बी आंसर हो गया सोलह का बी। आगे चलते हैं, आगे है सत्रहवां प्रश्न देखिए। सत्रहवां प्रश्न है, अद्वैत वेदांत मतानुसार अज्ञान का स्वरूप होता है। तो अज्ञान का स्वरूप पूछ रहे हैं अद्वैत वेदांत के मतानुसार, तो सद सद विलक्षण, तो ये सद असद विलक्षण ये है, सद असद विलक्षण, तो ये संधि कर दी गई है, तो इसमें सद असद विलक्षण है, ये डी आंसर हो गया। तो सत्रहवें प्रश्न का आंसर हो गया डी। इसे आप देख सकते हैं वेदांत सार में, अच्छा प्रश्न है ये, और पेज नंबर सैंतीस पे देख सकते हैं आप इसे वेदांत सार के। अठारहवां प्रश्न देखिए, अठारहवां प्रश्न है, अद्वैत वेदांत मतानुसार जगत का स्वरूप है। अब ये पहले प्रश्न था वो वेदांत से ही था, उसमें अज्ञान के बारे में पूछ रहा था। अब ये कह रहा है जगत का स्वरूप क्या है, तो ये कह रहा है अद्वैत वेदांत मतानुसार जगत का स्वरूप क्या है। तो जगत कैसा है? जगत है ब्रह्म विवर्त। तो जगत का स्वरूप है ब्रह्म विवर्त, अर्थात सी आंसर हो गया। अठारहवें का आंसर हो गया सी, ब्रह्म विवर्त। तो आगे चलते हैं, उन्नीसवां प्रश्न देखते हैं। उन्नीसवां प्रश्न है, भामती के रचयिता हैं। भामती के रचयिता कौन है? भामती के रचयिता हैं वाचस्पति मिश्र। तो ए आंसर हो गया उन्नीस का, वाचस्पति मिश्र भामती के रचयिता हैं। आगे चलते हैं, अद्वैत, ये बीसवां प्रश्न देखते हैं। बीसवां प्रश्न है, अद्वैत वेदांत मतानुसार ब्रह्म और जीव का संबंध कैसा है? तो ब्रह्म और जीव का संबंध पूछ रहे हैं ये, तो ब्रह्म और जीव का संबंध है अभेद, जिसमें कोई भेद ना हो, अभेद।
बीस का बी आंसर हो गया। और आगे चलते हैं, आगे है इक्कीसवां प्रश्न देखिए। इक्कीसवां प्रश्न है, अनुमिति का कारण है। अनुमिति, यहाँ पर अनुमति नहीं है, अनुमिति है ये, अनुमिति का कारण है। तो अनुमिति का कारण है पक्ष धर्मता ज्ञान। तो ये बी आंसर हो गया इक्कीसवें प्रश्न का बी। इसे आप देख सकते हैं, तर्क संग्रह पुस्तक है केदारनाथ त्रिपाठी जी की, पेज नंबर चालीस पर इसे देख सकते हैं। अनुमिति का कारण पक्ष धर्मता ज्ञान, बी आंसर है इक्कीसवें प्रश्न का। आगे देखिए, आगे है बाईसवां प्रश्न। बाईसवां प्रश्न है, कार्य का अंतिम कारक है। तो ये कार्य का अंतिम कारक पूछ रहे हैं। तो कार्य का अंतिम कारक है अवान्तर व्यापार। अवान्तर व्यापार कार्य का अंतिम कारक है। तो ये तर्क भाषा से लिया गया प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है, इसलिए ज़्यादा परीक्षा में आया है। तो कार्य का अंतिम कारक क्या है? अवान्तर व्यापार। तो स्रोत इसका तर्क भाषा है, श्रीनिवास शास्त्री जी की पुस्तक है, पेज नंबर अट्ठावन पर देख सकते हैं इसे आप। आगे चलिए, घटा भाव, घटा भाव और भूतल का संबंध होता है। तो ये संबंध पूछ रहे हैं घटाभाव और भूतल का। तो आगे देखते हैं, इसमें चार ऑप्शन है, संयोग संबंध है, समवाय संबंध है, स्वरूप संबंध है या विश्लेषण विशेषण विशेष भाव संबंध है। तो ये तर्क भाषा का ही प्रश्न है, तर्क भाषा से लिया गया है। तो इसका है घटा भाव और भूतल का संबंध है विशेषण विशेष भाव संबंध। तो इसका आंसर हो गया डी। तेईसवें प्रश्न का आंसर हो गया डी। आगे चलते हैं, चौबीसवां प्रश्न देखते हैं। चौबीसवां प्रश्न है, चौबीसवां प्रश्न देखिए, चौबीसवां प्रश्न है, न्याय मतानुसार जीवात्मा का परिणाम होता है। तो न्याय मत के अनुसार जीवात्मा का परिणाम क्या होता है? तो जीवात्मा का परिणाम होता है विभू परिणाम, विभू परिणाम। तो चौबीसवें का आंसर हो गया बी। ये तर्क भाषा का ही प्रश्न है। आगे देखिए, ये पच्चीसवां प्रश्न देखते हैं। पच्चीसवां प्रश्न है, उपधा का लक्षण पाणिनि के अनुसार है। तो उपधा का लक्षण पाणिनि के अनुसार है अलोन अलोन्त्यात पूर्व। ये सूत्र है, उपधा का लक्षण बताता है ये।
तो उपधा का लक्षण पाणिनि के अनुसार है अलोन्त्यात पूर्ण, अलोन्त्यात पूर्व, ये है सूत्र है एक अष्टाध्यायी में, पहले अध्याय का पहले पाद का और चौसठवां सूत्र है ये, और ईश्वरचंद्र द्वारा ये रचित है पुस्तक। प्रारंभिक तो पाणिनि ने लिखी है, मगर इसे जो कॉपीराइट किया है एक तरीके से वो ईश्वरचंद्र जी ने लिख किया है। और पेज नंबर अड़तालीस पर आप देख सकते हैं इसे। अब छब्बीसवां प्रश्न देखिए। छब्बीसवां प्रश्न है, पाणिनि के अनुसार आ, आई, औ की संज्ञा है। अब ये कह रहे हैं, ये जो संज्ञा क्षेत्र में पहुँच गए तो ये कह रहे हैं आ, आई और औ की कौन संज्ञा है, तो इसमें वृद्धि संज्ञा है, क्योंकि इसमें वृद्धि हो रही है सब अक्षरों में। तो इसका आंसर हो गया डी। छब्बीसवें प्रश्न का आंसर हो गया डी। इसे भी अष्टाध्यायी के पहले अध्याय का पहले पाद का दूसरा जो श्लोक है उसमें आप देख सकते हैं इसके बारे में। अब आगे देखिए सत्ताईसवां प्रश्न है। सत्ताईसवां प्रश्न है, पाणिनि के अनुसार कर्म का लक्षण है। तो कर्म का लक्षण क्या है? पाणिनि के अनुसार कर्म का लक्षण है कर्तुरीप्सिततम नम। तो बी आंसर हो गया, कर्म का लक्षण कर्तुरीप्सिततमम। तो सत्ताईस का आंसर हो गया बी। ये भी अष्टाध्यायी में आप इसे देख सकते हैं। आगे चलते हैं, अट्ठाईसवां प्रश्न देखिए। अट्ठाईसवां प्रश्न है, चोर भयम पद में समास है। चोर अभयम या चोर भयम कहा लिखा हुआ है। तो अट्ठाईसवें प्रश्न का आंसर हो गया तत्पुरुष समास है। तो चोर भयम, चोर भयम में पद में समास है तत्पुरुष का। तो अट्ठाईसवें प्रश्न का आंसर हो गया ए, तत्पुरुष। इसे आप लघु सिद्धांत कौमुदी में देख सकते हैं, भैमी व्याख्या भाग चार में पेज नंबर छिहत्तर पर आप देख सकते हैं इसे। अब चलिए देखते हैं आगे उनतीसवां प्रश्न। उनतीसवां प्रश्न है, हरित्रातः का विग्रह वाक्य है। तो हरित्राता का विग्रह वाक्य क्या होगा? तो विग्रह होगा हरिणा त्रातः। हरिणा त्रातः। तो इसका आंसर हो गया बी। उनतीसवें प्रश्न का आंसर हो गया बी। इसे भी आप लघु सिद्धांत कौमुदी में देख सकते हैं। आगे देखिए, तीसवां प्रश्न है, समया के योग में विभक्ति होती है। तो इसमें चार विभक्ति रखी है, षष्ठी, पंचमी, द्वितीय या चतुर्थी। तो समया के योग में विभक्ति होती है द्वितीय। तो तेईसवें का आंसर हो गया सी। ये सिद्धांत कौमुदी कारक प्रकरण से है। अब आगे चलिए इकतीसवां प्रश्न देखते हैं। इकतीसवां प्रश्न है, द्वादश पद में समास है। द्वादश, तो इसमें हो गया आपका द्वंद्व, क्योंकि द्वंद्व के बीच में और छिपे तो द्वंद्व समास होगा इसमें। द्वादश पद में द्वंद्व समास होगा। तो इकतीसवें प्रश्न का आंसर हो गया डी। अब आगे चलते हैं, बत्तीसवां प्रश्न देखते हैं। बत्तीसवां प्रश्न है, द्विमूर्धा पद में समास है। तो द्विमूर्धा पद में समास कौन सा है? तो इसमें है बहुव्रीहि समास। इसका हो गया आंसर डी, बहुव्रीहि समास। अब आगे चलते हैं, तैतीसवां प्रश्न देखते हैं। तैतीसवां प्रश्न है, वैदिक भाषा किस भाषा के सबसे निकट है? अब ये तैतीसवां ये कह रहे हैं वैदिक भाषा किस भाषा के सबसे निकट है, तो किसके? तो तैतीस का आंसर हो गया सी, अवेस्ता। वैदिक भाषा अवेस्ता भाषा के सबसे निकट है। तो तैतीस का आंसर हो गया सी। ये भाषा विज्ञान से लिया गया है एवं भाषा शास्त्र का ये पुस्तक आती है, भाषा विज्ञान एवं भाषा शास्त्र, कपिल द्विवेदी जी की पुस्तक है, उस पर देख सकते हैं आप इसे। ये स्रोत नीचे लिखा हुआ है, पेज नंबर चार सौ सोलह पे देख सकते हैं आप इसे प्रश्न को।
और आगे चलते हैं, चौंतीसवां प्रश्न देखिए। चौंतीसवां प्रश्न है, ध्वनि के आधार पर भारोपीय भाषा के मुख्य विभाग हैं। अब ये बंटवारा कर रहे हैं, वर्गीकरण कर रहे हैं ध्वनि के आधार पर। तो ध्वनि के आधार पर आनंदवर्धनाचार्य जो हुए हैं, आनंदवर्धन, उनकी पुस्तक है ध्वन्यालोक, उसमें ध्वनि के बारे में दे रखा है। और यहाँ पर भाषा विज्ञान के बारे में मगर तो यहाँ पर ध्वनि के आधार पर भारोपीय भाषा का वर्गीकरण कर रहे हैं मुख्य विभाग। तो, तो भारोपीय भाषा के मुख्य विभाग हैं दो। चौंतीसवें प्रश्न का आंसर होगा ए, दो विभाग हुए हैं मुख्य रूप से। आगे चलते हैं, पैंतीसवां प्रश्न देखते हैं। भारोपीय भाषा से संस्कृत चा वर्ग की उत्पत्ति बताने वाला है। अब ये कह रहे हैं भारोपीय भाषा से संस्कृत चा वर्ग की, पैंतीसवां प्रश्न है, भारोपीय भाषा से संस्कृत चा वर्ग की उत्पत्ति बताने वाला है। तो ये चा वर्ग की उत्पत्ति के बारे में कह रहे हैं भारोपीय भाषा से। तो पैंतीसवें प्रश्न का आंसर है बी, कॉलेज। कॉलेज जो थे उन्होंने भारोपीय भाषा से संस्कृत चा वर्ग की उत्पत्ति बताने बताई है। तो इसका आंसर हो गया पैंतीसवें का बी, कॉलेज। आगे चलते हैं, छत्तीसवां प्रश्न देखिए। छत्तीसवां प्रश्न है, दिगंबर जैन अनुयायियों की मुख्य भाषा है। दिगंबर जैन अनुयायियों की, क्योंकि दो तरीके जैन धर्म में अनुयायी होते हैं, दिगंबर और श्वेतांबर। यहाँ पर दिगंबर जैन अनुयायियों की बात हो रही है तो उनकी भाषा पूछी गई है। तो छत्तीसवें प्रश्न का आंसर है ए, दिगंबर जैन अनुयायियों की भाषा थी शौरसेनी। शौरसेनी। तो ए आंसर हो गया छत्तीसवें प्रश्न का ए। आगे चलते हैं, सैंतीसवां प्रश्न देखिए। सैंतीसवां प्रश्न है, सहसा विदधीत न क्रियाम अविवेकः परम आपदाम पदम। इस सूक्ति से युक्त काव्य है। यह युक्ति किस काव्य में है अर्थात? तो सैंतीसवें का हो गया आंसर बी, किरातार्जुनीय में ये दे रखी है।
और आगे चलिए देखते हैं। ये स्रोत इसका नीचे दे रखा है, मैं सभी के नहीं बताऊंगा, आप नीचे प्रश्न के देख सकते हैं। ये स्रोत लिखा हुआ है, उसके बारे में, किताब के बारे में जानकारी दे रखी है। अब आगे चलिए अड़तीसवां प्रश्न देखिए। अड़तीसवां प्रश्न है, सालमली वृक्ष का वर्णन किसमें पाया जाता है? तो ये सालमी, सालमली वृक्ष, वृक्ष का वर्णन किसमें पाया जाता है, तो ये पूछ रहे हैं। तो ये पाया जाता है कादम्बरी में सालमली वृक्ष का वर्णन किया गया उसमें। अच्छा, तो अड़तीसवें प्रश्न का आंसर होगा ए। तो स्रोत नीचे दे ही रखा है। और आगे चलते हैं हम उनतालीसवां प्रश्न देखिए। उनतालीसवां प्रश्न है, वसंतक किसमें है? वसंतक किसमें है? तो ये उनतालीसवां प्रश्न है। तो रत्नावली में वसंतक है। तो उनतालीसवें प्रश्न का आंसर हो गया ए, वसंतक। तो आगे चलिए, आगे देखते हैं। उनतालीसवें देख, उनतालीस देख ही लिए हमने। अब चालीसवें प्रश्न देखते हैं। चालीसवां प्रश्न है, अहो उदार रमणीय पृथ्वी, यह वाक्य किस नाटक में है? तो ये चालीसवें प्रश्न, ये वाक्य है अभिज्ञान शाकुंतलम में। तो चालीस का हो गया बी आंसर। और आगे चलते हैं, इकतालीसवां प्रश्न देखिए, अज विलाप किसमें है? तो ये कह रहे हैं अज विलाप के बारे में बात की जा रही है। तो अज विलाप है तुम्हारा रघुवंशम में। तो इकतालीस का आंसर हो गया सी। आगे चलते हैं, ऋषीणाम पुनराद्यानाम वाचम अर्थोनुधावती, इस उक्ति से युक्त रचना है। तो ये सूक्ति दे रखी है, तो ये सूक्ति से युक्त रचना कौन सी है ये पूछ रहे हैं। तो ये सूक्ति है उत्तर रामचरित की। तो बयालीस का आंसर हो गया ए। अब आगे चलिए तैतालीसवां प्रश्न देखते हैं। तैतालीसवां प्रश्न है, सकार किस रचना में है? सकार किस रचना में है? तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, किरातार्जुनीयम, मृच्छकटिकम, वेणी संहारम, नागानंदम। तो सकार है, सकार है मृच्छकटिकम में। तो तैतालीस का आंसर हो गया बी, मृच्छकटिकम। आगे चलते हैं, चवालीसवां प्रश्न देखिए। चवालीसवां प्रश्न है, आचार्य विश्वनाथ का काव्य लक्षण है। तो आचार्य विश्वनाथ का काव्य लक्षण कैसा है? तो ये कह रहे हैं वाक्यम रसात्मकम काव्यम, अर्थात वाक्य में रस को जोड़ना। चौवालीसवां प्रश्न है, आचार्य विश्वनाथ का काव्य लक्षण है। तो काव्य लक्षण पूछना विश्वनाथ जी का, तो विश्वनाथ जी का काव्य लक्षण है रस वाक्यम रसात्मकम काव्यम, देखिए मैंने बताया। तो चवालीसवें का आंसर हो गया सी। आगे चलते हैं, पैंतालीसवां प्रश्न देखिए। पैंतालीसवां प्रश्न है, साक्षात संकेतितम अर्थ की बोधिका है। साक्षात संकेतित अर्थ की बोधिका है, तो अर्थ की बोधिका है, तो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, अभिधा, लक्षणा, तात्पर्य, व्यंजना। तो पैंतालीस का हो गया अभिधा ए, तो पैंतालीस का आंसर हो गया ए। अभिधा साक्षात संकेतित अर्थ की बोधिका है अभिधा। तो ये आप स्रोत नीचे दे रखे हैं, साहित्य दर्पण का प्रश्न है ये। आगे चलते हैं, छियालीसवां प्रश्न देखिए। छियालीसवां प्रश्न है, रति स्थायी भाव वाला रस है, तो श्रृंगार। तो छियालीस का आंसर हो गया बी, रति स्थायी भाव वाला रस है श्रृंगार रस। अब आगे चलते हैं, सैंतालीसवां प्रश्न देखिए। सैंतालीसवां प्रश्न है, यह प्रहसन है। तो सैंतालीसवां प्रश्न है, यह प्रहसन है, तो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, प्रियदर्शिका, प्रतिज्ञा यौगंधरायण, मत्त विलास, मृच्छकटिकम, मृच्छकटिक। तो यह प्रहसन है, तो ये है मत्त विलास। यह प्रश्न का आंसर है मत्त विलास। तो सैंतालीस का आंसर हो गया सी, मत्त विलास। आगे चलते हैं, अड़तालीसवां प्रश्न देखिए। अड़तालीसवां प्रश्न है, रूपक कितने प्रकार के होते हैं? तो रूपक जो होते हैं दस प्रकार के होते हैं। तो डी आंसर हो गया अड़तालीस का आंसर डी। आगे चलते हैं, उनचासवां प्रश्न देखते हैं। उनचासवां प्रश्न है, इनमें से कौन सा महाकाव्य नहीं है? तो महाकाव्य नहीं है, तो इसमें दे रखे हैं रघुवंशम है, शिशुपालवध है, हर्षचरित है, नैषधीयशतकम। तो इनमें से हर्षचरितम महाकाव्य नहीं है, और पांचवा प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न है, नाटक संधियों में प्रथम है। नाटक संधियों में प्रथम है। तो पचास का आंसर है डी, मुख। नाटक संधियों में प्रथम है मुख। तो आज के लिए ये हमने देखा उन्नीस सौ चौरानवे का प्रश्न पत्र था, जून में आया हुआ। तो इसी के साथ हम विदा लेते हैं आपसे। नमस्कार, जय हिंद।